नमस्ते, सलाम, नमस्ते, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी इंजॉय कर रहे होंगे इस प्यारे से वेदर को, because you know that love is in the air. Let's see आपकी reading में क्या निकल के आता है। तो आप रेडी हैं? सबसे पहले तो reading देखते ही बोल दीजिए रेडी। जो भी लोग इस reading पे आए हैं, अगर आपने कभी भी कमेंट नहीं किया या फिर आप हमेशा कमेंट करते हैं, आज शुरुआत कर दीजिए, कुछ मीठा हो जाए तो फिर आप लिखिए रेडी। तो सबसे पहले आपकी एनर्जी चेक करेंगे, आखिरकार इस रिलेशनशिप में अभी हो क्या रहा है, ठीक है। ला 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 ला। ऐसे प्यार से मेरी तरफ ना देखो, प्यार हो जाएगा। आपके रिश्ते में what is coming वो हम चेक करेंगे। What is coming in your relationship, ठीक है, what is coming in your relationship. ठीक है, ten of pentacles, page of pentacles की एनर्जी, द सन की energy, long term and harmonious love, the tower moment, okay, the hermit की एनर्जी। देखो इसको ना मैं आज की डेट में टेन ऑन टेन reading कहूँगी, ठीक है ना, टेन ऑन टेन reading मैं बोलना चाहूँगी। देखो यहाँ पे क्या होता हुआ नज़र आ रहा है। See, you are manifesting so many things, बहुत सारी चीज़ों को इस समय मैनिफेस्ट कर रहे हो। शायद कैमरा फोकस कर रहा है, हाँ, तो ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ है आपके दिल में जो आप बताते नहीं हो, और असली कहानी तो वहीं छुपी है जो आप चीज़ बताते नहीं हो, बाकी सब तो दूसरों के सामने है ही। I feel like आपके पर्सन की ज़िंदगी एक खुली किताब की तरह है, और वो किताब वो खुली है ना, पर उस किताब को पढ़ने वाला सिर्फ एक है, वो हो आप। मतलब ऐसे देख रही हूँ कि इस किताब को अगर मैं दूर भी रख दूँ ना, आप जिस तरीके से इस किताब को पढ़ के बयान करोगे शायद इससे अच्छा कोई भी नहीं बता सकता। इनफैक्ट I feel like इस पूरी किताब में जितनी चीज़ें लिखी हुई हैं आप वो पहले से जानते हो। जो भी आज मैं बताने वाली हूँ, मुझे ऐसा लगता है रीडिंग स्टार्ट करने से पहले ही वो चीज़ आप पहले से जानते हो। देखो, पहली चीज़ तो आपके लिए ये निकल के आ रही है, ten of pentacle, steady and furnishing love, flourishing love. देखो, you are attracting happiness, lots and lots and lots of happiness. और ये जो आपकी ज़िंदगी में खुशी आ रही है ना, मुझे लगता है कि something related to your grandparents, जो शायद आपके साथ रहते हैं या दूर रहते हैं, कोई जॉइंट फैमिली में हो सकता है, कोई एक फंक्शन ऐसा आने वाला है जिसका आप काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे हो, या आप अपने कज़न से मिलने वाले हो, या बहुत टाइम से आप कोशिश कर रहे हो कि अपनी फैमिली के साथ वेकेशन पे जाओ। बहुत टाइम से आप कोशिश कर रहे हो खुद को भी एक ट्रीट देने की, खुद को भी एक रिफ़्रेशमेंट देने की, और आप ये भी सोच रहे हो कि अपना पिछले कुछ सालों से, तीन चार सालों से ना, आपकी लाइफ ऐसी हो गई है कि आप एक लूप में फंसे हुए हो जहाँ आप इतना ज़्यादा खुद को थका रहे हो कि रेस्ट की कहीं जगह ही नहीं है। इतना ज़्यादा ओवर वर्किंग यहाँ पे आप कर रहे हो, इतना ज़्यादा आप चीज़ों को लेकर परेशान रहते हो। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि चाह कर भी अपने लिए आप टाइम नहीं निकाल पा रहे हो, चाह कर भी ऐसा लग रहा है कि आप खुद को समझ नहीं पा रहे हो कि आखिर आपको चाहिए कि आपको किस चीज़ से अच्छा लगता है, किस चीज़ से आपको रेस्ट मिलेगा। ऐसा लग रहा है बस काम किए जा रहे हो अपने फ्यूचर के लिए, लेकिन हाल फिलहाल में आपने डिसाइड किया है कि आप लोग ना जाके एंजॉय करने वाले हो। आप लोग जाके कहीं पे भी हो, कैसे भी हो, कोशिश पूरी रहेगी कि आप अपनी फैमिली को खुश कर सको, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। हो सकता है कि आप घर खरीदने की सोच रहे हो या प्लानिंग कर रहे हो, या फिर अपने बुज़ुर्ग ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर को अगर आप मतलब something related to in your family, कुछ ना कुछ शायद उन्होंने बहुत टाइम वेट किया है, फाइनली वो चीज़ हो पड़ी है, फाइनली वो स्टक एनर्जी जो है वो क्लियर हो रही है। आपकी लाइफ में बहुत सारी अबंडेंस आ रही है, बहुत सारी हेल्थ आ रही है। दूसरी ओर हाल फिलहाल में ना देखो, एक चीज़ मैं आपको बहुत अच्छे से बता दूं, हो सकता है, चलो मैं कोशिश करती हूँ बताने की। आपकी फैमिली ना, they know आपको कैसा बड़ा किया गया है, आपकी फैमिली को पता है कि आप इमोशनली कैसे हो, आपकी फैमिली को आइडिया है कि आपको किस टाइप का प्यार चाहिए, कैसे आपको संभालने वाला चाहिए या संभालने वाली चाहिए। तो ऐसा लगता है आपकी फैमिली की तरफ से ही ऐसे बहुत सारे लोग हैं, कोई कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, कोई बात पक्की नहीं हुई है, पर मुझे ऐसा लगता है कि आपकी फैमिली की तरफ से ही कुछ लोग कुछ रिश्ता लेके आए हैं एक सजेशन की तरह। आपने पिछले एक दो दिन या एक हफ्तों में सुना होगा किसी को सजेस्ट किया गया है कि ये सो एंड सो पर्सन है, वो आपके लिए सही रहेंगे, या फिर कोई आपसे मजाक में ही सही आपकी फैमिली हो सकता है, आप लोग सब बैठे हो, आज तक ऐसी बात कभी हुई नहीं, पर अब हुई है कि हाँ इनकी शादी कब होगी, रिगार्डिंग you, आपकी बात को लेके। तो आपकी फैमिली आपको लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और आपकी फैमिली मतलब बहुत ज़्यादा बात नहीं हो रही है, लेकिन ऐसा लगता है कि everyone is happy, everyone is waiting कहीं ना कहीं।
ठीक है, पिछले कुछ टाइम में ये बात हुई है। पर दूसरी ओर ऐसा लगता है इस चीज़ को जब भी आप सुनते हो ना, आप खुश होते हो, आप अपने वेडिंग डे को लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हो, लेकिन करंटली एक तरीके का डर में दिखाई दे रहा है यहाँ पे। आपके मन में ये चीज़ ज़रूर चलती है, आप अपनी फैमिली के साथ बहुत खुश हो, आप उनको हर चीज़ देना चाहते हो, सब कुछ देखना चाहते हो, लेकिन आपने ना अपने हार्ट ब्रेक के बारे में या फिर आपकी जो एक्सपेक्टेशन टूटी है अपने पर्सन से जिनके साथ आप नो कॉन्टैक्ट में हो, उस बारे में आपने किसी को नहीं बता रखा। पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी से साफ पता चल रहा है कि आप जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हो ना, जिस पर्सन से आप एक्सपेक्ट करते हो, आप जिस पर्सन का वेट कर रहे हो कि कहीं ना कहीं उनसे आपको एक स्टेबल लव चाहते हो, आपको एक सिक्योर्ड लव चाहिए जो सक्सेसफुल हो, जो अबंडेंट हो, जो अंडरस्टैंडिंग हो और जो मैच्योर हो, क्योंकि आपको एक ऐसे बैलेंस्ड पर्सन की तलाश है। और I know आप किसको लेकर अपनी reading को देख रहे हो, ठीक है, किसको चाहते हो, तो उन्हीं के बारे में मैं बोल रही हूँ। उनके बारे में आपके पर्सन को, सॉरी, आपके फैमिली को नहीं पता। आपके फैमिली को ये नहीं पता कि आप किसी को अपने दिल में रख रहे हो और उनसे आप उम्मीद लगाए बैठे हो, और ऐसा लग रहा है कि वहाँ पूरी तैयारियाँ चल रही है और लोग चाहते हैं आपके लिए अच्छा हो, सब कुछ हो। They know that कि आप अपनी जगह बिल्कुल प्योर हो, अपनी जगह सही हो, पर दूसरी ओर यहाँ पर the tower moment आ रहा है, मतलब जिनके साथ आप चाहते हो ना ऐसा कुछ, या फिर आपके मन में कहीं ना कहीं है कि इधर कुछ सुधार हो तो आप अपनी फैमिली को रिवील करो, आप ऐसे भी हिम्मत रखते हो, पर उस तरफ से आपको धोखा धोखा मिल रहा है। मतलब ऐसा लगता है ना, बहुत शर्म की बात है आपके लिए कि जिसको आप बहुत ज़्यादा चाहते हो कि यहाँ से चीज़ें सही होंगी, वहाँ चीज़ें गड़बड़ाई हुई हैं, वहाँ उस तरफ तैयारियाँ हो रही है, तो ऐसा लगता है कि आपको और बुरा लगता है कि इस पर्सन ने आपको कहीं का नहीं छोड़ा। ठीक है, आपके अंदर ये चीज़ मैं देख रही हूँ कि अभी बहुत ज़्यादा सेल्फ लव की कमी है, और ऐसा लगता है कि वहाँ कोई अच्छी चीज़ भी अगर आ रही है, गुड न्यूज़ भी आ रही है, तो आप एक तरीके से ठहर जाते हो, रुक जाते हो, आप सोच में पड़ जाते हो, मतलब खुशी को भी एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, खुशी से इतना ज़्यादा परेशान हूँ। The hermit की एनर्जी इस चीज़ को लेके ना आप बहुत ज़्यादा अवॉइड कर रहे हो कन्वर्जेशन अपनों के साथ ही। You want to see everyone happy, पर आप ये भी चाहते हो कि यहाँ पे सब कुछ स्टेबल हो जाए। यहाँ पे आपके पर्सन की एनर्जी नज़र आ रही है, ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन अपने आप में ही बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, ठीक है, ऐसा लगता है इनको पता है इन्होंने आपको डिसअपॉइंट किया है, इनको पता है इन्होंने आपका दिल दुखाया है, इनको पता है कि इस समय ना आप इनसे बहुत कट कट के रह रहे हो, बहुत अलग अलग से रह रहे हो, और आपको कहीं ना कहीं बहुत रुलाया भी है, बहुत रुलाया भी है। और वो जो चीज़ थी ना इनकी, उसकी वजह से क्या हुआ, कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने आपको मजबूर किया है, कहीं ना कहीं इसी चीज़ की वजह से ही ना आप इस पर्सन से दूर रहना सीख गए हो, वरना आपने कभी भी इनको ऐसे अवॉइड नहीं किया होगा। ये जानते हैं, इसी इनकी इसी चीज़ की वजह से आप दूर रहना सीख गए हो इनसे, ठीक है। वो भी देख रहे हैं आपके बिहेवियर में बहुत चेंज आ चुका है, वो भी देख रहे हैं कि पहले जैसे चीज़ों को खुल खुल के बोला करते थे, अब आप ज़्यादा नहीं बोलते, वेट करते हो। अगर ये पर्सन इनिशिएटिव लेते हैं तो ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है, बल्ले बल्ले। पर अगर आपके पर्सन बिल्कुल कुछ नहीं बोलते तो भी आप इनको कुछ बोलते नहीं, मन ही मन अपनी चीज़ों को मार रहे हो, मन ही मन चीज़ों को अंदर रख देते हो। ये भी इस पर्सन ने देखा है। तो इस पर्सन की जो मतलब क्यूरियसनेस है ना, देखो इस तरफ ये जो चीज़ हो रही है फैमिली की तरफ से, जो भी खुशियाँ आपकी लाइफ में डाली जा रही हैं और आप जिसको टाल रहे हो, आपके पर्सन को भी इस चीज़ का डर है। खुद देख लो, आपके पर्सन को भी ये लगता है कि इन्होंने बहुत गलत किया जिसकी वजह से चीज़ें डिले हो रही है, बहुत ज़्यादा डिले हो रही है, ठीक है, और आपको इंसाफ मिलना भी चाहिए। और हालांकि ये पर्सन बहुत ज़्यादा डरे भी हुए हैं कि अगर यहाँ पे इस तरफ बात पक्की हो गई, वहाँ पे आपको अपना डिज़र्विंग लव मिल गया तो आप उस तरफ भी जा सकते हो। तो अपने किए पर डिसअपॉइंटेड है, ठीक है। देखो अभी see they have ignored you, इन्होंने आपको ब्लॉक किया है, इन्होंने आपको इग्नोर किया है, और साथ रहते ही हो सकता है इन्होंने आपको गुमराह भी किया है, साथ रहते ही गुमराह भी किया है। तो रुका नहीं जा रहा, रहा नहीं जा रहा, ऐसा लगता है जो भी हुआ है वो बहुत गलत हुआ है, वो चीज़ होनी नहीं चाहिए थी, और वही चीज़ कहीं ना कहीं आपके पर्सन को भी इरिटेट कर रही है। 11 11 मैंने देख लिया, तो ये आपकी ना करंट एनर्जी मैंने बताई, आपके पर्सन को बहुत बेचैनी महसूस हो रही है, रेस्टलेस, बहुत रेस्टलेस, बहुत रेस्टलेस, मन नहीं लग रहा है किसी भी काम में, बहुत बुरा बुरा सा खुद के बारे में ये बोल रहे हैं, बहुत बुरी बुरी चीज़ें इन्होंने आपके साथ की है, पर they are regretting कि इन्होंने आपके प्योर लव को ठुकराया है, ठीक है। They are regretting that इन्होंने बहुत प्रीशियस चीज़ को ना किया है, बहुत प्रीशियस चीज़ से मुंह मोड़ा है। और एक चीज़ और भी डर है, जैसे आप बोलते हो ये आते क्यों नहीं है, मुझे साफ दिखाई दे रहा है ये चाहे कितने भी रेडी हो, जहाँ पे आपकी फैमिली तक जाने की बात आ रही है, जहाँ पे आपकी फैमिली को कन्विंस करने की बात आ रही है, आपके पर्सन के मन में डर है अपनी चीज़ों को लेके, अपनी पास्ट की चीज़ों को लेके, ठीक है। वो भी यही देख रहे हैं, वो भी यही चाह रहे हैं कि कहीं उनकी नज़र में आप, मतलब आपके पर्सन लूज़र ना दिखें, कहीं उनकी नज़र में ऐसा ना हो कि चीज़ें धरी की धरी रह जाए, या फिर कहीं उनकी नज़र में ऐसा ना हो कि रिजेक्ट होने का डर, ठीक है, कहीं ना कहीं रिजेक्ट होने का डर, खुद ही देख लो साफ ये energy they are speaking for itself, क्योंकि मैंने बोला था देयर इज़ जस्टिस, ठीक है, this card there is justice but there is loneliness. Justice के साथ साथ लोनलीनेस भी है, जस्टिस के साथ साथ एक फियर भी है। See what is happening, what's coming for you is balance, balance. ये जो आंसर्स है आपको बहुत जल्द रिवील होंगे। ये जो आंसर्स है जो आप चाह रहे हो, आप बिल्कुल सही सोच रहे हो अपने मन ही मन में, but this person is going nowhere, they are returning to you. Wound है, बहुत जख्मी दिल है, पर ये किसी गलत सा रास्ते में नहीं जाते हुए दिखाई दे रहा है। बहुत गलत फैसला इन्होंने नहीं लिया है। कोई कोई होते हैं ना अपने गिल्ट को छुपाने के लिए बिल्कुल अलग रास्ते पे चल देते हैं। बिल्कुल ही थर्टीन थर्टीन दिख गया है मुझे, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बिल्कुल सेपरेट होके इनके मन में आता है कि चल देते कोई बात नहीं, अपनी गलती को छुपा के, नहीं, सही रास्ते पे आ रहे हैं, सही रास्ता इन्होंने चुना है। इनका फैसला बिल्कुल सही है, इनका फैसला सही है कि चीज़ों को मेरा अब सही करने की बारी आ गई है। इनका फैसला बिल्कुल सही है, आपके सपोर्ट के साथ ये होगा। आप खुद देख लो, अकेले करना ये चीज़ मुश्किल है, बट विद योर सपोर्ट ऐसा लगता है कि आप थोड़ा सा अगर हेल्पिंग हैंड दिखाओगे, थोड़ी सी इनमें पॉजिटिविटी और इंटरेस्ट दिखाओगे, तो आप अपना प्यार वापस पा सकते हो, आपको अपना प्यार वापस मिल जाएगा, कोई दो राहें नहीं है, ठीक है ना। आप इनसे अपना प्यार वापस ले सकते हो। और इनको ऐसा लगता है कि आपके कनेक्शन जुड़ने के भी बहुत चांसेस है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है फैमिली इन्वॉल्व है, तो ये कनेक्शन बहुत सीरियस है। चाहे अभी नो कॉन्टैक्ट हो, डिल्यूजन नहीं है, इल्यूजन है पर डिल्यूजन नहीं है। हो सकता है नेगेटिवली आप सोच रहे हो और वो नेगेटिव थिंकिंग मुझे नहीं लगता मैनिफेस्ट होगी। मुझे लगता है कि इनके एक्शन से ना इस रिश्ते में बहुत मूवमेंट होगी, इनके एक्शन से यहाँ पे जस्टिस होगा। बिकॉज आई नो आप अपने केयर से या फिर अपने एक्शन से इस पर्सन को चेंज कर सकते हो, इनका ध्यान अपनी ओर खींच सकते हो और अभी तक खींच रहे हो। आपकी साइलेंस से ही इनका ध्यान आपकी ओर आ रहा है, दिखाई दे रहा है। So something a moment is coming forward with your support, with your permission. ये रीडिंग कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक होगा, देख के ज़रूर जाइएगा। मिलूंगी अगली रीडिंग में एक न्यू एनर्जी के साथ। Take care, bye bye. 15 5, thank you so much.